नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में अच्छी और बुरी दोनों घटनाएँ राशिफल और राशि की गणना के अनुसार होती रहती हैं। मनुष्य भविष्य को न तो देख सकता है, न ही जान सकता है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में ज्योतिष गणनाओं के आधार पर भविष्य की भविष्यवाणी की जा सकती है और उन्हें कुछ उपायों के द्वारा और कुछ सावधानियों के द्वारा उन सभी घटनाओं से बचा जा सकता है जो आपके जीवन में घटित होने वाली हैं। आपको शुभ फलों की प्राप्ति करवाएगा। आपके जीवन में धन धान्य, रुपए पैसे में बढ़ोतरी, माता लक्ष्मी जी की कृपा और भगवान श्री हरि विष्णु जी का आशीर्वाद भी प्राप्त करवाने में सहयोग करेगा। ऐसे में मित्रों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आपका आने वाला समय, आने वाला दिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कैसा रहने वाला है। मित्रों, आप किस प्रकार से जीवन में विभिन्न प्रकार की समस्याओं से, विभिन्न प्रकार की दुख दुविधाओं और विभिन्न प्रकार की आपके जीवन में जो भी पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियाँ हैं, कष्ट हैं, समस्याएँ हैं, या गृह क्लेश, पारिवारिक दोष, गृह दोष या किसी भी प्रकार की परेशानी है, तो उन सभी से किस प्रकार कौन से उपायों को करके उन सभी को दूर किया जा सकता है और कार्यक्षेत्र में तरक्की पाई जा सकती है, धन दौलत में बढ़ोतरी पाई जा सकती है, आपको हम बताने वाले हैं। तो मित्रों, आप लोगों से अनुरोध करेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और आपसे अनुरोध है कि उससे पहले माता दुर्गा के सच्चे भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। मित्रों, आइए हम आपको बताते हैं कि आपका आने वाला समय, आने वाला दिनचर्या कैसा रहने वाला है। सबसे पहले आपको बता दें कि राशि की गणना हम कई प्रकार से कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र में आपको विभिन्न प्रकार की अलग-अलग प्रकार की भविष्यवाणी देखने व सुनने को मिलेंगी। तो मित्रों, इस वीडियो को देखने से पहले आप अगर अकेले हैं और एकांत में हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें, समझें और सुनें और वीडियो में बताई जाने वाली जानकारियों को जानें, तभी आप अपने जीवन को बेहतरीन कर सकते हैं और जीवन में सफलता को पा सकते हैं। मित्रों, सबसे पहले आज आपको बता दें कि आपका दिन खुशियों से भरा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी की प्राप्ति होगी, लाभ मिलने वाला है और धन धान्य में आपकी बढ़ोतरी होने वाली है। मित्रों, इस समय आपकी राशि के स्वामी बिल्कुल अवस्थ बिल्कुल अलग अवस्था में दिख रहे हैं, जिसके कारण आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी और आपको आने वाले समय में मान सम्मान की प्राप्ति लेकर आने वाला समय आपका रहने वाला है तथा आप अपनी वाणी को बोलकर, सुनकर और समझकर लोगों को आकर्षित कर सकोगे, जिससे आपकी मित्रता बढ़ेगी, मित्रों की संख्या में बढ़ोतरी होगी और आपके मित्र आपका सम्मान करेंगे तथा आने वाले विभिन्न प्रकार की समस्त प्रकार की समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिलने वाला है। इस समय भाग्य का पूरा सहयोग आपको मिल रहा है और जिस भी जातक का भाग्य साथ देता है उसके साथ सभी प्रकार के शुभ और अच्छे समाचारों की प्राप्ति दिन प्रतिदिन होती रहती है। तो ऐसे में आपका सहयोग भाग्य का पूरा मिलने के कारण आप काफ़ी प्रसन्न रहोगे और काफ़ी ज़्यादा अपने आप को अच्छा ऊर्जावान महसूस कर सकोगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय देव गुरु बृहस्पति राशि के ग्यारहवें भाव में गोचर कर चुके हैं, जिनकी वजह से अगर आप राजनीतिक में हाथ आजमाना चाहते हैं तो आपको कई मौके मिलेंगे, लेकिन उन मौक़ों को पहचानना और उन मौक़ों को इम्प्रोवाइज़ करना, उन मौक़ों पर अपना किस्मत आजमाना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। उन मौक़ों को समझना और पहचानना भी आपके लिए ज़रूरी रहेगा। परिवार में आज किसी मेहमान का आगमन होने से घर का माहौल और पारिवारिक खुशियाँ आपके खुशनुमा बनी रहेंगी। परिवार में किसी सदस्य के साथ आपके संबंध पहले से काफ़ी बेहतर होंगे। परंतु मित्रों, अगर आप किसी गलत कार्य को करते हैं, कई प्रकार की भावनाएँ दिन प्रतिदिन में होती रहती हैं। ऐसे में अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो ऐसे में परिवार के किसी सदस्य से कहा सुनी हो सकती हैं। ऐसे में आपको सतर्क रहने की ज़रूरत रहेगी। कार्य क्षेत्र में भी आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहोगे। व्यापार व्यवसाय को लेकर भी आपकी योजनाएँ काफ़ी सफल होंगी। आज का दिन आपके लिए जिम्मेदारी से कार्य करने को रह सकता है। जिम्मेदारी से किए गए कार्य आपके लिए सफलता सूचक होंगे और बिजनेस में, व्यापार में भी आपको सफलता मिलेगी। जो लोग बेरोजगार हैं, जिन लोगों को रोजगार की प्राप्ति करने की चेष्टा है, बहुत लंबे समय से रोजगार को प्राप्त करने के लिए आप विभिन्न प्रकार के प्रयास कर रहे हैं, कई प्रकार का मेहनत और आकांक्षाएँ कर रहे हैं, परंतु फिर भी अगर आपको रोजगार नहीं मिल पा रही थी तो ऐसे में मित्रों आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा, क्योंकि इस समय देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में रहेंगे, जिनकी वजह से आपके सभी बिगड़े हुए कार्य बनेंगे और कार्य क्षेत्र में भी काफ़ी बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके लिए आज का दिन आपको अपनी परिवार की ज़िम्मेदारी को समझना होगा और परिवार की जिम्मेदारियों को निभाना आपके लिए कर्तव्यबद्ध रहेगा। पारिवारिक स्थितियों में भी आपकी सुधार आएगी और आप अपनी ज़िम्मेदारी को समय से पूरा कर सकोगे। आप किसी पुराने लेन देन और पुरानी किसी रुके पड़े कार्य को भी पूरा कर सकते हैं। रुका हुआ पैसा भी आज आपको सही समय पर वापस मिलेगा। आप किसी नई समस्या से छुटकारा पा सकते हैं और किसी नए कार्य की शुरुआत करने के लिए आज का दिन आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। मित्रों, अगर आप किसी व्यापार, व्यवसाय या किसी रोज़गार को करने की चेष्टा कर रहे थे और काफ़ी लंबे समय से उन योजनाओं पर पूरा करने का प्रयास कर रहे थे या किसी बिजनेस व्यापार को करने की कोशिश कर रहे थे, तो मित्रों, उन सभी योजनाओं को पूर्ण करने के लिए और कार्यक्षेत्र में तरक्की को पाने के लिए आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग नौकरी पेशा वाले हैं उन लोगों को इस समय सैलरी में बढ़ोतरी, बिजनेस व्यापार में, कार्य क्षेत्र में काफ़ी मान सम्मान की प्राप्ति होंगी। आपके बॉस के साथ, आपके कलीग्स के साथ, आपके जो भी रिलेटिव में काम करने वाले हैं उन सभी लोगों के साथ आपके संबंध काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, जिनकी वजह से आप काफ़ी प्रसन्न होंगे और आपका प्रेजेंटेशन भी काफ़ी इम्प्रूव होगा और इम्प्रोवाइजेशन की वजह से आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहने वाले हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं तो ऐसे में आपको इस समय बॉस के साथ चिकनी चुपड़ी बातों को करना आपके लिए ज़रूरी होगा। चिकनी चुपड़ी बातों को करके आप अपने बॉस के दिलों को जीत सकोगे और आपको अपने जॉब में काफ़ी जल्दी उन्नति और तरक्की और प्रमोशन मिल सकता है, सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज आपको माता-पिता का सलाह लेना आपके लिए बिजनेस के क्षेत्र से, व्यापार के क्षेत्र से या पढ़ाई लिखाई या किसी भी अन्य क्षेत्रों से आज कारगर साबित होगी। इसलिए माँ पापा का, माँ पिता का सहयोग और उनकी राय आप ज़रूर ले लें। भाई व बहन के विवाह में अगर कोई बात विवाद आ रहा था या कोई बाधा आ रही थी तो उसको भी आज आप अपने परिजनों के साथ बातचीत के ज़रिए दूर कर सकते हैं। आपके समस्त बाधाएं दूर होंगी, कार्यक्षेत्र में काफ़ी तरक्की मिलेगी, बिजनेस व्यापार भी आपका अच्छा चलेगा। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि आज का दिन आपके लिए आवश्यक कार्यों को करने के लिए काफ़ी शुभ रहेगा। कामकाजों को आप गति कर सकोगे। आपको अपने विपक्षी से सावधान रहने की जरूरत होगी।
मित्रों, जो लोग आपके विपक्ष में हैं, वैसे तो आपको पता है कि आपके कौन पक्ष में है और कौन विपक्ष में है। ऐसे में आपको विरोधियों से और विपक्षियों से आपको संभल कर रहने की ज़रूरत रहेंगी। आप अपने काम के लिए बजट बनाकर चलें तो आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। अर्थात आप बजट के अनुसार कार्य को करें तभी आपके सारे कार्य सही समय पर और अच्छे से पूरा हो सकेंगे। बिजनेस के क्षेत्र में आपको कुछ योजनाओं से भी अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। कानूनी संबंधित मामलों में आपको धैर्य बनाकर रखने की ज़रूरत रहेगी। अगर कोई कोर्ट कचहरी में मामला फंसा हुआ है या किसी भी परिस्थिति में आप किसी नई योजनाओं को करना चाह रहे हैं, परंतु वह किसी न किसी वजह से आपका रह जा रहा है, तो ऐसे में आपकी योजनाएं समय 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 पर समाप्त होंगे। मित्रों, मेष राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने कार्य को आज सही समय पर पूरा कर सकोगे और स्वास्थ्य के संबंधित समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिलेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में भी सुधार आने वाला है और आप अपने जीवन में कई प्रकार की उन्नति को प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।